जय माता दी मित्रों। तो कन्या राशि वालों चाहे मर जाना, लेकिन नवरात्रि के नौ दिनों में यह काम भूल कर भी मत करना मित्रों, वरना पूरे साल गरीबी और भूखमरी सहनी पड़ेगी। जी हाँ मित्रों, आज की वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है। आप सभी से विनम्र अनुरोध कर रहे हैं मित्रों कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा मित्रों। साथ ही जो भी भक्त वीडियो को सबसे पहले लाइक करेगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से तीन बार जय माता दी, जय माता दी, जय माता दी लिखेगा, माता रानी उनकी हर मनोकामना पूर्ण करेगी, उनके घर में निवास करेगी और उनके शुभ कदम से आपके सभी दुख दर्द दूर होंगे। तो मित्रों बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की ओर। तो मित्रों नवरात्रि के पवित्र दिनों में नौ दिनों तक माता रानी की उपासना की जाती है। इन दिनों में माँ को प्रसन्न करने के लिए भक्तजन व्रत व पूजा व अनुष्ठान करते हैं। मित्रों धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन दिनों में माँ के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना करने से मित्रों घर में सुख शांति बनी रहती है और माँ भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी करती है। और मित्रों नवरात्रि के नौ दिन तक व्रत रखने को लेकर कुछ नियम व धार्मिक मान्यता भी हैं जिनका पालन किया जाना अत्यंत आवश्यक होता है। मित्रों नियमों के विपरीत करने पर देवी माता आपसे रुष्ट हो सकती है और शास्त्रों के अनुसार अगर इन नियमों का पालन करने में माता रानी की कृपा मिलती है और मनोकामना भी पूरी होती है। तो मित्रों विशेष ध्यान रखिएगा कि किन नियमों का इन नौ दिनों में हमें पालन करना है। तो मित्रों सबसे पहले तो कन्याओं को माता का ही एक रूप माना जाता है। जी हाँ मित्रों, कन्याओं का दिल कभी ना दुखाएं। मित्रों भारतीय परंपरा में कन्याओं को माँ दुर्गा का स्वरूप माना गया है और यही कारण है कि नवरात्रि में कन्या पूजन या कंज का पूजन कर लोग पुण्य की प्राप्ति करते हैं। और मित्रों माना जाता है कि नवरात्रि के दौरान किसी भी कन्या या महिला के प्रति असम्मान का भाव ना आने दे और ना ही उनका अपमान करे। मित्रों शास्त्रों में यहाँ तक कहा गया है कि यंत्र नार्यस्य पूज्यन्ते रमते तत्र देवता, यानी कि जहाँ पर नारी की पूजा होती है वहाँ पर देवता का निवास होता है। मित्रों किसी भी कन्या का अपमान होने पर माँ दुर्गा आपसे नाराज हो सकती है, तो इन गलतियों का विशेष ध्यान रखिएगा। नौ दिनों के अंदर या नौ दिनों से बाहर भी मित्रों कन्याओं का दिल ना दुखाएं और ना ही उनका अपमान करें।
अब मित्रों, घर को अकेला ना छोड़े। जी हाँ, यदि आपने घर में कलश की स्थापना की है या माता की चौकी या अखंड ज्योत लगा रखी है मित्रों, तो घर बिल्कुल भी खाली ना छोड़ें। यानी घर में किसी का होना ना होना बहुत जरूरी है। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा, आपके घर में कोई ना कोई एक व्यक्ति जरूर होना चाहिए और साथ में व्रत के दिनों में नौ दिन में सोना भी मना है। अक्सर मित्रों हम लोगों के घर में देखते हैं कि लोग अपने घर में माता रानी की स्थापना करके कहीं घूमने चले जाते हैं और घर को शांत और अकेला छोड़कर चले जाते हैं, जो कि मित्रों शास्त्रों के अनुसार यह बहुत ही गलत है। और मित्रों नवरात्रि के नौ दिनों में किसी भी प्रकार के कलह से दूर रहें। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा कि नवरात्रि के नौ दिनों में बहुत से लोग व्रत में होते हुए ऐसे कलह करने से बचना चाहिए, क्योंकि मिलो कलह से व्रतधारी की आत्मा को दुख पहुंचता है, जिससे देवी माँ रुष्ट हो सकती है। और ऐसे में मित्रों कोशिश करें कि हर प्रकार के वाद विवाद से दूर रहें। और श्री रामचरितमानस में ऐसा भी कहा गया है कि जहाँ सोमति तहाँ संपत्ति नाना, जहाँ कुमति तहाँ विपत्ति निदाना। मित्रों, लड़ाई झगड़े वाले घर में लक्ष्मी नहीं ठहरती है और ना ही उस घर में माँ दुर्गा का वास होता है। तो मित्रों ध्यान रखिएगा कि आपसी कलह घर परिवार में या बाहर या मित्रों में किसी भी कलह के प्रकार से आपको फंसना नहीं है और ना ही बीज बचाव करना है। मित्रों, कहने का तात्पर्य यह है कि किसी भी प्रकार के कलह से आप जितना दूर रहेंगे, माता रानी आपसे उतनी ही प्रसन्न रहेगी और माता रानी का आपके घर में वास रहेगा। जी हाँ मित्रों, यह सब नियम वास्तुशास्त्र कहते हैं और इन नियमों का मानना है मित्रों आप सभी को। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा और नियम हम आगे वीडियो में बता रहे हैं। तो मित्रों इन नौ दिनों को बहुत ही पवित्र दिन माने जाते हैं। जी हाँ, अब आप ध्यान लगाइए कि धार्मिक बातों में जितना हो सके इन नौ दिनों में अपना मन लगाए। मित्रों, माना जाता है कि व्रत करने वालों को, ध्यान से सुनिएगा, नौ नवरात्रि के नौ दिनों तक अपना समय फिजूल की बातों में ना लगाकर धार्मिक ग्रंथों का अध्ययन करना चाहिए और इन नौ दिनों में दुर्गा चालीसा या दुर्गा सप्तशती का पाठ कर सकते हैं मित्रों। या फिर आप फिजूल बैठे हैं तो माता रानी की सेवा कीजिए, आप उनके मंत्र भी पढ़ सकते हैं, आप उनकी सेवा भी कर सकते हैं सुबह शाम। उन्हें मित्रों नवरात्रि के नौ दिन तक बिल्कुल तन मन से सेवा करें, दीपक ध्यान सब कुछ करें मित्रों, तो माता रानी आप लोगों से प्रसन्न होगी और आपके जीवन में किसी भी प्रकार का कोई भी दुख नहीं ठहरेगा। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा मित्रों, वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण है। आपके जीवन में किसी भी प्रकार का दुख नहीं होगा और माँ दुर्गा के साथ साथ माँ लक्ष्मी भी आपके घर में निवास करेगी मित्रों। आपके घर का वातावरण आप ही को स्वच्छ व सुंदर एवं शांतिपूर्ण बनाकर रखना होगा। और ध्यान से सुनिएगा कि लहसुन प्याज का सेवन ना करें। अक्सर लोग नवरात्रि के दिनों में लहसुन और प्याज का सेवन करते हैं। नवरात्रि के पावन दिनों में सात्विकता का विशेष ध्यान रखना चाहिए। जी हाँ, सात्विकता मतलब सात्विक भोजन भी आप कह सकते हैं। आहार, व्यवहार और विचार में आपके सात्विकता होना बहुत जरूरी है, क्योंकि मित्रों तभी नवरात्रि के व्रत का पूरा लाभ आपको मिल सकेगा। और आप इन नौ दिनों में जितना हो सके मित्रों प्याज, लहसुन और मांस मदिरा का सेवन ना करें। ध्यान से सुनिएगा मित्रों, इन तीन चीजों का सेवन आपको भूल कर भी नवरात्रि के नौ दिनों में नहीं करना चाहिए। प्याज पेला, दूसरा है लहसुन, और मित्रों तीसरे नंबर पे बहुत ही महत्वपूर्ण चीज है जिसका नाम है मांस और मदिरा। जो भी भक्त या जो भी व्यक्ति इन चीजों का सेवन करता है उनसे माँ लक्ष्मी और माँ दुर्गा रूठ जाती है मित्रों, और आपके जीवन में तरह तरह की कठिनाइयाँ उत्पन्न होने लग जाती है। तो मित्रों विशेष ध्यान रखिएगा कि यह नवरात्रि के नौ दिन बड़े ही पवित्र दिनों में माने जाते हैं और पूरे साल के यह नौ दिन आपके जीवन में रंग भर सकते हैं, परंतु आपको यह गलतियां भी नहीं करनी है। वीडियो में बताए गए नियमों को आपको मानना होगा। और मित्रों सबसे महत्वपूर्ण नियम हम आपको यह भी बता रहे हैं कि आपको काम वासना पर काबू रखना होगा। जी हाँ, ध्यान से सुनिएगा कि नवरात्रि के दिनों में काम भावना पर नियंत्रण रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है और ध्यान देना है। जी हाँ, इन दिनों में महिलाओं और पुरुष दोनों को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। जी हाँ, माँ की पूजा अर्चना साफ मन से करने से ही माँ आपसे प्रसन्न होती है। इसलिए मित्रों इन दिनों शारीरिक संबंध नहीं बनाने चाहिए। जितना हो सके अपनी काम वासना को काबू में रखें मित्रों, क्योंकि बड़े ही पवित्र दिन माने जाते हैं यह नवरात्रि के नौ दिन। और नवरात्रि के नौ दिन हमारे घर में माँ दुर्गा का वास होता है, माँ दुर्गा का आगमन होता है और माँ दुर्गा की कृपा हमारे घर में होती है।
तो मित्रों विशेष ध्यान रखिएगा, वीडियो में बताए गए नियमों का पालन अवश्य करेगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो मित्रों आप सभी को पता है, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने के बाद हमने नीचे कमेंट सेक्शन दिया हुआ है, वहां पर जाइएगा मित्रों और लिख दीजिएगा जय माता दी। और अगर आपने हमारे चैनल को मित्रों अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से हम विनम्र अनुरोध कर रहे हैं कि वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, पास में वह घंटी भी दिखाई दे रही होगी उसे भी दबा दीजिएगा।